नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले हैं terra luna के बारे में फिर से एक बार। दरअसल 24 घंटे के अंदर terra luna के बारे में इतनी सारी अपडेट होती है जो कि आप तक फटाफट पहुंचाने की ज़रूरत है। मतलब ये सारी अपडेट तो वैसी हैं जो मतलब हर घंटे एक ना एक अपडेट आ रही है इस समय, और आज भी अपडेट है। जो डेट हम लोग को पता चली थी उसमें कुछ चेंजेस आए हैं, तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। और जो प्लान है डिस्ट्रीब्यूशन का, उसमें काफ़ी ज़्यादा क्लियरिटी आ गई है कि अब किस हिसाब से हम लोग को मिलेगा और कब तक मिलेगा, ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो मेरे ख्याल से आज ये सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी ताकि नेक्स्ट वीडियो ज़रूरत ना पड़े अब टेरा के बारे में अगर कोई मेजर अपडेट ना आए तो। सबसे पहले आज हम लोग बात करते हैं कि इस समय तक क्या अपडेट है इस लूना के बारे में। तो लूना के बारे में सबसे पहले जो अपडेट ये है कि जो आपको airdrop मिलना था आज, काफ़ी सारे लोग रात भर यही मैसेज कर रहे थे कि सर airdrop कब मिलेगा, अभी तक मिला नहीं। तो उसकी डेट अभी कुछ एक्सटेंड कर दी गई। एक्सटेंड मतलब सिर्फ कल तक के लिए। और कल इंडिया टाइम के हिसाब से अगर हम बात करें तो सुबह साढ़े ग्यारह बजे आपको ये स्टार्ट हो जाएगा airdrop मिलना। अब airdrop किस हिसाब से मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये हम आगे वीडियो में बात कर रहे हैं। नेक्स्ट जो अपडेट है वो ये है कि कॉइन गीको कॉइन मार्केट कैप पर इसका जो कोड है, जो लोगो है वो चेंज हो गया है। वो जो पुराना आपके पास है उसको जो इस समय दिख रहा है वो दिख रहा है लूना सी, LUNC, और जो उसकी पिक्चर है वो चेंज हो गई है। उसके बाद बात करें जो नया, नहीं पिक्चर चेंज पुराने वाले की नहीं हुई है, नए वाले की चेंज हुई है। जो नया लूना है LUNA, उसका पिक्चर नया वाला चेंज हो गया। तो ये अभी है और चार्ट अभी अपडेट नहीं क्योंकि कल से इसके बारे में सारी चीज़ें आएंगी। और Binance पर क्या चेंज होने वाला है, किस तरीके से किस हिसाब से आपको डिस्ट्रीब्यूट होगा, और अगर Binance के ही जो स्ट्रक्चर Binance ने जो डिसाइड किया जो लूना के साथ मिलकर उसके बारे में बात किया जाए तो वही बेसिकली जो स्ट्रक्चर है वो सभी एक्सचेंज अप्रॉक्स फॉलो करेंगे। तो हम लोग Binance का समझते हैं किस हिसाब से Binance डिस्ट्रीब्यूट करने वाला है, कब उन्होंने क्या क्या टर्म एंड कंडीशन रखी है, उसको एक एक करके समझ लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो आर्टिकल Binance ने बिल्कुल टाइमली कल रात में ही इसको पब्लिश कर दिया था, और Binance इसीलिए लीड करता है क्योंकि एक्सचेंज में भी सबसे आगे सबसे पहले इन्होंने अपना जो डिस्ट्रीब्यूशन प्लान है वो आगे किया है, और इसको देखकर अब बहुत सारे एक्सचेंज भी इसी के आसपास का प्लान अपना अपना लॉन्च करेंगे। लॉन्च कर दिया होगा सभी एक्सचेंज में। हम लोग ज़्यादातर Binance यूज़ करते हैं तो Binance का प्लान मेजरली डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। तो अभी यहाँ पर Binance ने जो airdrop का जो प्लान बताया है, अभी इसमें ये सारे डिस्ट्रीब्यूशन किस हिसाब से होंगे वो हम लोग डिस्कस करेंगे। आपको कैसे मिलेगा, क्या आपको कुछ करना है वो नहीं करना है, वो सारी इसी वीडियो में क्लियर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला इन्होंने यहाँ पर बोला है कि हम लोग रीनेम कर रहे हैं। रीनेम किसका? लूना टोकन का, पुराने वाले का लूना सी और नए वाले का लूना। तो ये सारी चीज़ हुई। उसके बाद अभी airdrop कब से स्टार्ट होगा वो बोला है किसने, आ, लूना ने, कि हम 28 तारीख की सुबह साढ़े ग्यारह बजे से स्टार्ट करेंगे। तो airdrop का मतलब वो आपके वैलेट में दिखना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ट्रेडिंग कब से स्टार्ट होगी? ट्रेडिंग स्टार्ट होगी 30 मई से। 28 को मिलेगा, 29 30 दो दिन के बाद ट्रेडिंग स्टार्ट होगी सुबह साढ़े नौ बजे यूटीसी टाइम। इसमें साढ़े पाँच घंटा और ऐड कर देंगे और उसके ठीक पंद्रह मिनट बाद डिपॉजिट विड्रॉल भी स्टार्ट हो जाएगा। ये Binance का अपना टाइमिंग Binance ने दिया हुआ है। अब मेजरली जो सबसे बड़ी बात है वो हम लोगों के लिए ये है कि डिस्ट्रीब्यूशन के किस हिसाब से होगा, कितना मिलेगा हमको, सीधी सीधी बात किया जाए तो देखिए यहाँ पर दो टर्म एंड कंडीशन सेट की गई हैं। एक प्री अटैक, प्री अटैक मतलब सात मई शाम आठ बजे से पहले जिन लोगों के पास था, और उसके बाद सात मई शाम आठ बजे के बाद से लेकर छब्बीस तारीख तक का, उसके बीच में जिन लोगों ने बाय किया, तब जब पूरा लूना क्रैश कर रहा था उस समय जिन लोगों ने बाय किया था उनको किस हिसाब से देना है, ये दो कैटेगरी डिसाइड की गई हैं। और उसमें कुछ कुछ माइक्रो कैटेगरी भी डिसाइड की गई, वो भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली बात कि चाहे वो नए होल्डर हों चाहे वो पुराने होल्डर हों, दोनों लोगों को थर्टी परसेंट नॉर्मली दिया जाएगा, जितना भी आपके पास होल्डिंग है उसका थर्टी परसेंट। अब ये थर्टी परसेंट इस हिसाब से होगा कि जैसे आपकी जो वैल्यू है, हज़ार टोकन की जो वैल्यू है, हज़ार लूना की आज की तारीख में जो वैल्यू है, उस हिसाब से डिसाइड करेंगे प्री वालों को और पोस्ट वालों को। पोस्ट वाले के समय मतलब अटैक से पहले की जो वैल्यू थी वो कुछ और थी और अटैक के बाद जो वैल्यू थी वो कुछ और थी। तो वैल्यू के हिसाब से आपको डिस्ट्रीब्यूशन होगा। हो सकता है कि इसमें बहुत थोड़ा मिले, मतलब ऐसा लगे कि हमको तो इतनी सारी माथा पच्ची और मिला कुछ नहीं, तो ये भी चीज़ पॉसिबल है। उसके बाद जो और छोटी छोटी टर्म एंड कंडीशन है वो भी आप समझ लीजिए। अगर आपके पास दस हज़ार, दस हज़ार क्वान्टिटी से कम है तो आपको पहले थर्टी परसेंट मिल जाएगा, बिल्कुल अच्छी बात है। उसके बाद जो सत्तर परसेंट है वो मिलेगा दो हज़ार बाईस दिसंबर से शुरू होगा और अगले तेईस चौबीस मतलब दो साल तक लगातार हर मंथ मिलेगा उसका थोड़ा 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 करके। जैसे हमको A P N F T मिल रहा है हर हर महीने, ठीक उसी तरह airdrop मिलेगा। तो मतलब अब जो भी है सब हालत तो बुरी है कि मतलब कुछ भी अपना लगाया उसके बाद मिल किस तरीके से रहा है जैसे कि हम लोग मांग रहे हों। उसके बाद नेक्स्ट अब आगे की टर्म एंड कंडीशन दी आपको और होश उड़ जाएंगे यहाँ पर। उसके बाद जो दस पर दस हज़ार से ज़्यादा जिनके पास क्वांटिटी, उनके लिए बड़ी मुसीबत है। उनके लिए क्या होगा, 2023 जून से स्टार्ट होगा airdrop मिलना और थर्टी परसेंट वाला कोई लेना देना नहीं है। मतलब अगर आप बड़े वेल हैं तो वेल को अभी कुछ नहीं दिया जा रहा है, जून तेईस से मिलना स्टार्ट होगा अगर आप Binance के होल्डर हैं तो। ये Binance की टर्म एंड कंडीशन के हिसाब से है जो कि लूना ने भी ये डिसाइड किया है। उसके बाद अगर आप वन मिलियन से भी ज़्यादा होल्डर हैं तो आपको जून दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा और अड़तालीस महीने तक मिलता रहेगा। और अगर आप वन मिलियन से कम हैं तो दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा, चौबीस महीने तक मिलता रहेगा। थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो रही है, कोई बात नहीं, आप बस दस हज़ार के आसपास वाला याद रखिए। तो ये सारी चीज़ें। उसके बाद अगर आपके पास यू एस टी होल्डर है तो आपको सेम वही होगा जो कि दस हज़ार से कम वालों का थर्टी परसेंट आपको इमीडिएट मिल जाएगा।
और उसके बाद इमीडिएट मतलब ये तीस इकतीस तारीख से आपको मिल जाएगा। उसके बाद सत्तर परसेंट जो है वो अगले चौबीस महीने तक का मिलता रहेगा। उसके बाद अब जो पोस्ट अटैक जो कि सात तारीख आठ बजे के बाद से ख़रीदे, सात मई आठ सात मई को आठ के बाद से जो लोग खरीदना, जब से वो गिरना चालू हुआ तब से खरीदे हैं, उन लोगों के साथ क्या होगा, उनको सबसे पहले थर्टी परसेंट तो दे ही दिया जाएगा, जो कि इकतीस मई को Binance में जिसकी ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी वो मिल जाएगा। उसके बाद उनको 2022 तक का सेम वही धीरे धीरे मिलता जाएगा, थोड़ा थोड़ा परसेंट, टोटल सत्तर परसेंट का। मतलब आपका टोटल हंड्रेड परसेंट जितना भी पैसा लगा है उसका तीस परसेंट इमीडिएटली मिल जाएगा। उसके बाद का जो सत्तर परसेंट बचा हुआ है उसके लिए धीरे धीरे हर महीने airdrop मिलता रहेगा। अब बाकी सारी और भी डिटेल हैं, ये अगर आप और डिटेल में जाना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में हम इसका link दे देंगे, उसमें आप पढ़ सकते हैं। अब मेन बात यह है कि हमको मिलेगा कैसे, Binance एक्सचेंज में हमारे पास है या कोई और एक्सचेंज में है, हमको मिलेगा कैसे। तो आजकल के जो एक्सचेंज है वो इतने स्मार्ट हो गए कि वो सब जानते हैं कि हमारे यूज़र्स बहुत ज़्यादा लेज़ी हैं और कुछ और करना नहीं चाहते और कुछ और करने की ज़रूरत भी नहीं जब एक्सचेंज हमारे आगे के चल रहा है। और आज की तारीख में crypto स्वैप करना इतना ईजी भी नहीं है, हम लोग स्वैप करने जाते हैं कहीं गलत जगह चले जाते हैं। तो यहाँ पर अभी जितनी भी चीज़ें होंगी सब कुछ ऑटोमेटिक हो रही हैं। अगर आप एक्सचेंज में रखे हैं तो कुछ नहीं करना है। आपका जो लूना है उसका प्राइस आप देखिए इस समय ज़ीरो हो चुका है, प्राइस नहीं दिख रहा है, सिर्फ क्वांटिटी दिख रही है। कुछ एक्सचेंज में क्वांटिटी भी नहीं दिख रही, कुछ एक्सचेंज में सब कुछ गायब हो चुका है। और जिन लोगों का स्टेकिंग पर है, अगर वो स्टेकिंग नॉर्मल है तो वो आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, नहीं तो जिन लोगों का स्टेकिंग लॉक्ड है Binance उसके लिए कुछ और अनाउंसमेंट करेगा, वो आगे टेलीग्राम में हम लोग पोस्ट कर देंगे। तो जो आपके पास स्पॉट में होल्डिंग है उसके लिए कुछ नहीं करना है, वो उसका वैल्यू ज़ीरो हो चुका है। अब जो नया airdrop मिलना स्टार्ट हो रहा है, लूना का कहना है कि हम कल 28 तारीख से सुबह साढ़े ग्यारह बजे से इंडियन टाइम के हिसाब से सबको देना स्टार्ट कर देंगे। अब उसके बाद Binance में किस हिसाब से रिफ्लेक्ट होता है, ये Binance और लूना के बीच की इंटीग्रेशन है और ज़्यादा समय नहीं लगेगा, उसमें ज़्यादा समय नहीं, मेरे ख्याल से ये तीस इकतीस तारीख दी है, इसी के बीच में सबको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब कोई ऐसा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम लोग को जो मिलने वाला है वो भी पैनिक की जगह पैनिक ही मिलने वाला है। मतलब कोई ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा चीज़ मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा चीज़ हो, क्योंकि उस हिसाब से ही डिज़ाइन किया गया है कि सबके हाथ में बस नाम के बराबर ही है, जितनी हाइप है, जितनी सारी चीज़ें, ये सब बस ऐसी धरी की धरी रहने वाली। क्योंकि जिस हिसाब से इन्होंने कल कैलकुलेशन किया था, अगर वो हम आपके सामने भी करेंगे तो आपके भी मन में बिल्कुल यही लगेगा कि यार कुछ तो मिल नहीं रहा है। तो दोस्तों यहाँ से हम लोग करना क्या है, हम लोग को यहाँ से एक सीख लेनी है कि किसी भी प्रोजेक्ट में बिलीव उतना नहीं कर रहा है, क्योंकि लूना का जो प्रोजेक्ट था, लूना का जो सिस्टम था, वो इतना ज़्यादा बिलीव लोगों का बढ़ाया कि बिलीव के बाद लोगों ने अपना अच्छे से अच्छा पैसा लगाया। हो सकता है इंडिया में बहुत ज़्यादा लोगों ने नहीं लगाया, लेकिन पूरा ग्लोबली जो सिस्टम इन्होंने डेवलप किया था उसमें बहुत सारे लोगों ने कम लगाया है लगाया है। मतलब लोगों ने स्टेबल कॉइन ये सोच के खरीदा कि स्टेबल कॉइन का क्या हो सकता है। अभी तक इतना बुरा तो शायद ही किसी बड़े प्रोजेक्ट का हाल हुआ हो, छोटे मोटे की बात नहीं कर रहे हैं, कोई बड़े प्रोजेक्ट का हाल इतना बुरा नहीं हुआ। और उसके बाद जिस हिसाब से इन्होंने अपनी लालच रखी थी कि स्टेबल कॉइन रखो, बीस परसेंट दो, और उसके बाद आज वो सारी चीज़ें बिल्कुल कहाँ गायब हो चुकी हैं कुछ पता नहीं। और उसके बाद ये जो प्लान लाए हैं, और ये प्लान में भी जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जिस दिन आपके हाथ में लगेगा तो आपको लगेगा कि मैंने खोदा पहाड़ और निकली चुईया। तो ये वो सारे सीन सामने धीरे धीरे आ रहे हैं और अब देखते हैं क्या चीज़ें होती है। तो दोस्तों ये थी एक वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्कैमर से बच के रहिए। Thank you so much video देखने के लिए।